ChalChitra Abhiyaan की और वीडियोस देखने के लिए सब्सक्राइब करें और बेल आइकॉन को दबाएं।
लोकदल यहाँ भाजपा के साथ जाती है तो आप लोग क्या लोकदल के साथ रहेंगे या आप लोग फिर विकल्प ढूंढेंगे?
नहीं, सद्भावना के साथ रहेंगे। जब तो भावना जो जुड़ी है वे भावना तोड़ेंगे नहीं।
ठीक, आप
घर बैठ जाएंगे जी अपने, हम अदर पार्टी कोई ज्वाइन नहीं करेंगे, वोट अपने घर बैठ जाएंगे, ना नहीं करेंगे।
लेकिन वोट वोट करेंगे नहीं उस दिन,
हम तो जाएंगे नहीं, लोकदल के साथ नहीं रहेंगे।
लोकदल के साथ नहीं,
फिर।
इनको भाजपा के साथ गठबंधन करना चाह,
भाजपा तो गलत लग रहा जी हमें तो।
क्यों गलत लग रहा?
नहीं लग रहा, किसानों की पार्टी वह है ही नहीं, किसानों का समर्थन नहीं करती।
हम्म, अच्छा,
पहले भाजी भाजपा कहें, पहले जमाने में कभी जनसंघ कहे थे इसको, दीवे का निशान था, जब भी चौधरी साहब को भी इन्होंने धोखा दिया, आज भी दिया।
हाँ जी।
देश के अनुसार भी बात करें, जैसे हमें ये उम्मीद थी कि जो राष्ट्रीय लोकदल है वो ऐसी पार्टी है जो किसानों के हित में आवाज़ उठा सकती है, लेकिन अगर वो BJP में चलेगी तो किसानों की कोई आवाज़ उठाने वाला बचेगा ही नहीं।
अगर ये गठबंधन भाजपा के साथ होता है तो क्या लोग कतराएंगे फिर से ये आंदोलन करने में? ऐसा
बिल्कुल कतराएंगे जी, कि जो इस आंदोलन को बचाने वाले थे और इस सरकार के खिलाफ आवाज़ को किसानों के साथ आवाज़ दी और वे ही उसके साथ चले जाएंगे तो किसानों की का भरोसा उठेगा, भरोसा टूटेगा तो किसान सड़कों पर किसके सहारे निकलेगा।
CCA में आपका स्वागत है। हम अभी बागपत ज़िले के सांगरोद गांव में हैं। पिछले दिनों यहाँ पश्चिम उत्तर प्रदेश में खास कर की एक बहुत खलबली मची हुई है यहाँ लोगों के बीच में, जब से मीडिया में कुछ इस तरह की खबरें आ रही हैं कि राष्ट्रीय लोकदल और उनके अध्यक्ष jayant chaudhary जी और भाजपा के बीच में एक गठबंधन की बात हो चल रही है। औपचारिक इस तरह की कोई भी प्रतिक्रिया अभी तक नहीं आई है jayant chaudhary से, लेकिन इसको खारिज करते हुए भी कोई प्रतिक्रिया अभी तक नहीं आई है। यहाँ बहुत खलबली है, खास करके इसलिए भी क्योंकि कुछ ही दिन पहले दोनों अखिलेश यादव जी और jayant chaudhary जी दोनों के ही ट्विटर अकाउंट से इस बात को डाला गया था कि इनका गठबंधन तय हो चुका है, सात सीटें राष्ट्रीय लोकदल पार्टी को मिल रही है। भाजपा के साथ जाने को लेकर अलग-अलग लोगों की प्रतिक्रियाएं सामने आ रही हैं। अगर राष्ट्रीय लोकदल भाजपा के साथ जाती है तो यहाँ के लोगों की उस पर क्या राय होगी, आइए बात करते हैं। गांव के हमारे यहाँ पर जिम्मेदार हैं हमारे साथ जी, देवेंद्र जी। देवेंद्र जी, आप एक सामाजिक कार्यकर्ता भी हैं, यहाँ पर सोशल वर्कर हैं, जिम्मेदार हैं। आपको क्या लगता है अगर राष्ट्रीय लोकदल भाजपा के साथ जाती है तो क्या आपको लगता है कोई फ़ायदा है या क्या है?
देखियो जी, जो हमारा गठबंधन बना था ये कांग्रेस का, ये अखिलेश का, ये एक भाईचारा और सद्भावना पैदा हुई थी और वो सद्भावना आज मजदूरों में, किसानों में बनी हुई है। अगर ये गठबंधन होता है तो हमारा जो भाईचारा और हमारा सद्भावना और लोकदल पार्टी को क्या भी अस्तित्व को खतरा है, क्योंकि जो भाजपा का कैडर वोटर है वो कभी लोकदल को वोट नहीं देगा और लोकदल की वोट ले लेगा। ये बेहतर ये है, चाहे लंबी लड़ाई करनी पड़ो, लंबी लड़ाई कितनी ही लड़ो, परंतु इसे अगर विपक्ष में रह के सरकार के खिलाफ रह के लड़ाई लड़ के अपनी पार्टी को मजबूत करेगा तो जनता इनके साथ आज नहीं तो कल और ज़्यादा ताकत में खड़ी होगी।
आप क्या ये इशारा कर रहे हैं कि इस बार अगर भाजपा के साथ जाके कुछ सीटें जीत भी ली, लेकिन आप क्या कह रहे हैं कि पार्टी का अस्तित्व ही खतरे में आ जाएगा उसके बाद?
बिल्कुल आ जाएगा जी। हमारे Chaudhary charan singh हुआ करते थे जी नेता, उन्होंने 28 अगस्त उन्नीस सौ उनासी में उनके पास पत्रकार पहुंचे थे, आ, क्योंकि कांग्रेस ने समर्थन वापस लिया था। उनसे कांग्रेस के वे पत्रकार कहने लगे जी कांग्रेस ने समर्थन वापस लिया इसलिए आगे आप BJP को पसंद करोगे। कहने लगे मेरा कहना ये है, ये जो नैकर वाले जिस दिन राज में बैठ गए उस दिन देश नहीं से मिलेगा, देश नहीं बचेगा, इसलिए इनसे बच के चाहे वोट किसी को दो पर इनसे बच के वोट देना है।
जी, आपका नाम?
ओमवीर सिंह जी।
ओमवीर जी, आप क्या करते हैं?
मैं तो खेती बाड़ी करता हूँ।
आप किसान हैं ओमवीर जी। तेरह महीने का एक बहुत बड़ा यहाँ किसान आंदोलन रहा दिल्ली की सरहदों पर। साढ़े सात सौ से ज़्यादा लगभग किसान वहाँ शहीद भी हुए। आप खुद किसान हैं, आप इस आंदोलन से कितना जुड़े थे?
आंदोलन में पूरे जो हुए थे हम उसमें आंदोलन में जाते रहते जी वहाँ।
आप गाजीपुर जाते थे?
हाँ, गाजियाबाद जाती हूँ जी।
तो आप ओमवीर जी, आप ये बताइए, क्योंकि लगभग पश्चिम उत्तर प्रदेश में कम से कम, हरियाणा की बात अलग है, पंजाब की बात अलग है, राजस्थान की अलग है, पश्चिम उत्तर प्रदेश में कम से कम राजनीतिक प्रतिनिधित्व जो इस आंदोलन का था वो कहीं ना कहीं चौधरी जयंत सिंह ने किया है, राष्ट्रीय लोकदल ने किया है। तो अगर ये राष्ट्रीय लोकदल इस आंदोलन के बाद भाजपा के साथ, क्या आपको लगता है उनका गठबंधन होना चाहिए?
गठबंधन नहीं होना चाहिए जी।
हम्म।
जयंत जी के इंडिया गठबंधन में रहना चाहिए जी। आगे आने विधानसभा चुनाव में बहुत बड़ा नुकसान होगा। अगर लोकसभा की चार सीट या तीन सीट इन्हें मिल भी गई तो विधानसभा में ये ख़त्म कर देगा, पूरा अस्तित्व खत्म हो जाएगा जी इनका।
आपको लगता है कि विधानसभा तक भाजपा इनका कुछ अस्तित्व छोड़ेगी नहीं?
हाँ, ख़त्म हो जाएगा जी बिल्कुल।
ऐसा क्यों लग रहा है आपको?
ऐसा लग रहा जी ये जिस पार्टी के मिला हुआ है उसका अस्तित्व ही ख़त्म कर दे फिर आगे। पहले हो चुका जी भाजपा के साथ गठबंधन, भाईचारा हमारा टूटता चला गया उसके बाद में।
ये जो आप कह रहे हैं भाईचारा टूटा है, मैं ज़रूर इस पर भी एक सवाल करूंगा, क्योंकि आपके ज़िले में तो नहीं, बागपत में नहीं, लेकिन थोड़ा सा ही आगे जाके यहाँ मुजफ्फरनगर और शामली में एक बहुत बड़ा दंगा तेरह में हुआ था, जिसके बाद भाईचारा टूटा और कहीं ना कहीं भाजपा ने चौधरी अजीत सिंह को भी हरा दिया चुनाव में। आ, क्या आपको लगता है कि वो भाईचारा किसान आंदोलन के बाद फिर से कायम हुआ है?
हाँ जी, दोबारा कायम हुआ भाईचारा ये।
हाँ।
चौधरी साहब ने चुनाव लड़ा, भाईचारा कायम रखा, चुनाव बेशक हारी है पर हमारा भाईचारा बढ़ा जी। फिर उसके बाद में खतौली में और ज़्यादा बढ़ गया जी।
ये जब ये जीते थे अपने मदन भैया जीते जीते थे।
हाँ जी, हाँ, मदन भैया चुनाव जीते खतौली से, तो भाईचारा बढ़ता चले गया जी हमारा।
हम्म।
तो ये इस तरह मनोज धामा जीते इधर लोनी से गाजियाबाद में,
ये जितना मनोज धर्मा।
जी जी।
और तो ये बढ़ता जा रहा जी हमारा। और जो भाजपा में चले गए तो भाईचारा खत्म होता चलेगा जी, पार्टी का अस्तित्व खत्म हो जाएगा आगे चल के।
खत्म हो जाएगा। आपका नाम साहब?
समय दीन है जी, समय दीन।
हाँ जी, समीदीन साहब, आप बताइए, आप क्या करते हैं?
मेहनत मजदूरी का काम है हमारा थोड़ा।
मजदूरी करते हैं।
हाँ
तो ये बताइए, ये जो गठबंधन हो रहा है समीदीन जी, ये आपको लगता है होना चाहिए?
भाजपा के साथ न गठबंधन नुकसान है।
हम्म, क्यों लग रहा है आपको?
ऐसा लग रहा है कि भाजपा ने भाईचारा ही ख़त्म कर दिया, कहीं पे भाईचारा नहीं छोड़ा।
हम्म हम्म। हाँ, तो आपको डर है कि भाईचारा फिर खराब होगा?
हाँ बिल्कुल हो सकता है, अगर चौधरी साहब उसमें जाएंगे BJP में तो भाईचारा भाईचारे को खतरा है जी।
हम्म हम्म। भाईचारे को खतरा है।
हाँ बिल्कुल।
ये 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 एक बहुत बड़ी बात बार बार लोगों ने कही है। यहाँ पर हिंदू किसान भी हैं, मुस्लिम आ, किसान मजदूर भी हैं, जो एक चीज़ की बार बार बात जो कर रहे हैं कि भाईचारा टूटने का एक बहुत बड़ा ख़तरा है। 2013 में पश्चिम उत्तर प्रदेश में एक बहुत ख़राब फ़िज़ा आई थी सितंबर 2013 में, अब उसमें काफ़ी बदलाव देखने को मिल रहा है। और ये जो एक चीज़ बार बार बोली जा रही है कि अगर राष्ट्रीय लोकदल भाजपा के साथ गई तो फिर से उस भाईचारे को ख़तरा हो सकता है। आपने तो Chaudhary charan singh के समय से देखी पार्टी को, तो आपको लग रहा है गठबंधन, इनको भाजपा के साथ गठबंधन करना चाह?
हाँ जी, भाजपा तो गलत लग रहा जी हमें तो।
क्यों गलत लग रहा?
नहीं लग रहा किसानों की पार्टी वो है ही नहीं, किसानों का समर्थन नहीं करती।
हम्म। अच्छा,
पहले भाजी भाजपा कहें, पहले जमाने में कभी जनसंघ कहे थे इसको, दीवे का निशान था।
हाँ जी।
जब भी चौधरी साहब को भी इन्होंने ही धोखा दिया, आज भी दिया।
आकाश, क्या करते हैं आप?
जी सर, मैं अपने पापा के साथ खेत में काम भी कराता हूँ और पढ़ाई भी करता हूँ और पढ़ाता भी हूँ।
कहाँ पढ़, क्या पढ़ाई करते हैं और क्या पढ़ाते हैं?
जी मैं टीचिंग की तैयारी कर रहा हूँ अभी और मेरी बीएड हो चुकी है और मैं बच्चों को ट्यूशन देता हूँ ऐसे ही फ्री में ही, अपने पड़ोस के जो बच्चे हैं और अपने पिताजी के साथ खेत में काम भी कराता हूँ।
आकाश, आप किसान भी हैं और साथ में टीचिंग की जॉब के लिए भी अभी आप तैयारी कर रहे हैं। मुझे बताइए कि आप आ, दोनों, एक किसान होने के नाते और एक नौजवान जो नौकरी की तलाश में भी है, रोज़गार की तलाश में है, ये सरकार आपके लिए कैसी रही है?
इस सरकार का अगर देखा जाए तो किसानों की हालत पहले से ही बहुत ज़्यादा ख़राब कर दी है इसने।
हम्म।
अगर एक यूरिया का कट्टा भी देखे पहले तो उस पर इतने चार गुना ज़्यादा पैसे बढ़ा दिए उस पर, और उसके जो वेट था वो भी कम से कम दस किलो कम कर दिया उस पर।
हम्म।
और किसानों की फसल का भाव देखें तो उसमें भी कोई ज़्यादा इजाफा नहीं हुआ है, उसके भी कीमतें गिराई दी है। और अगर हम देश के अनुसार भी बात करें, जैसे हमें ये उम्मीद थी कि जो राष्ट्रीय लोकदल है वो ऐसी पार्टी है जो किसानों के हित में आवाज़ उठा सकती है, लेकिन अगर वो BJP में चलेगी तो किसानों की कोई आवाज़ उठाने वाला बचेगा ही नहीं।
तो आकाश, आप ये जो कह रहे हैं कि किसानों के हित की बात नहीं उठाएगी राष्ट्रीय लोकदल, आप क्या इतना बड़ा जो किसान आंदोलन हुआ था तेरह महीने का, क्या आप उसमें आपने हिस्सा लिया था?
हाँ जी बिल्कुल, हम उसमें गए भी थे वहाँ पे और किसानों किसानों के साथ वहाँ पे वार्तालाप भी की थी। और जैसे हम तो किसान हैं, हम तो किसानों की मजबूरियों से, परेशानियों से बिल्कुल वाकिफ़ है। तो जैसे जिस प्रकार किसानों को पीटा गया था वहाँ पे, और सड़कों पे भी ऐसे आतंकवादियों के साथ भी शायद ऐसा सलूक नहीं किया जाता जैसा किसानों के साथ हुआ था उस समय पर। रोज़गार की बात देखें तो हर साल मतलब लगभग अब वैकेंसी निकालती है वो, किस्तों में वैकेंसी निकाल रही है सरकार। पाँच सौ निकाल ली, हज़ार निकाल ली, पंद्रह सौ निकाल ली, फीस पंद्रह सौ, दो हज़ार रुपये। अगर उसमें देख कितना पैसा कमा जाती है सरकार फॉर्म फॉर्म में, और एग्जाम और रिजल्ट सब बिक जाते हैं, सब पेपर आउट हो जाते हैं। अगर हम अपनी बात देखें शिक्षा में अभी तो नया रूल निकाला है गवर्नमेंट ने कि बच्चों को कोचिंग भी नहीं दी की दी जाएगी, चौदह साल से पहले बच्चों को कोचिंग सेंटर सब बंद है।
जी।
अगर बच्चों का बेस ही मजबूत नहीं होगा तो बच्चे पढ़ेंगे कहाँ पे, देश का विकास कैसे होगा?
आपको क्या लग रहा है कि ये गठबंधन अगर भाजपा के साथ हुआ राष्ट्रीय लोकदल का तो ये ठीक रहेगा?
सर अगर कोई सरकार देश को पतन की ओर लेके जा रही हो और सब उसी का साथ दे तो अच्छा कैसे हो सकता है?
तो आपके हिसाब से नहीं होना चाहिए गठबंधन फिर?
सर गठबंधन बिल्कुल ख़राब है, क्योंकि हमें चौधरी जी पर इतना विश्वास है कि वे किसानों के पक्ष में हर समय खड़े रहेंगे, लेकिन अगर वे जो किसानों के हित में कार्य ही नहीं कर रही, उसी के पास जा रही है वो बार बार, तो इससे हम तो टूट ही जाएंगे उससे अलग बिल्कुल ही। हमें तो क्योंकि किसानों को तो अपने लिए लड़ना ही पड़ेगा। इतिहास रहा है कि किसान खुद की लड़ाई खुद ही लड़नी पड़ती है।
एक चीज़ बताइए, आपने जो कहा लोग टूट ही जाएंगे, जो आकाश कह रहे हैं, अगर चौधरी साहब उस तरफ चले गए, अगर ये गठबंधन होता है तो क्या आपको लगता है कि जिस तरह का इतना एक ऐतिहासिक आंदोलन यहाँ तेरह महीने के लिए चला सड़कों पर किसानों का, क्या इस तरह आंदोलन करने से अगर ये गठबंधन भाजपा के साथ होता है तो क्या लोग कतराएंगे फिर से ये आंदोलन करने में? ऐसा
बिल्कुल कतराएंगे जी, कि जो इस आंदोलन को बचाने वाले थे और इस सरकार के खिलाफ आवाज़ को किसानों के साथ आवाज़ दी और वे ही उसके साथ चले जाएंगे तो किसानों की का भरोसा उठेगा, भरोसा टूटेगा तो किसान सड़कों पर किसके सहारे निकलेगा?
लोकदल यहाँ भाजपा के साथ जाती है तो आप लोग क्या लोकदल के साथ रहेंगे या आप लोग फिर विकल्प ढूंढेंगे?
नहीं, सद्भावना के साथ रहेंगे। जब तो भावना जो जुड़ी है वे भावना तोड़ेंगे नहीं।
ठीक, आप
घर बैठ जाएगा जी अपने हम अदर पार्टी कोई ज्वाइन नहीं करेंगे, वोट अपने घर भेज देंगे, ना नहीं करेंगे।
लेकिन वोट वोट करेंगे नहीं उस दिन। ठीक,
सर हम किसी के भी मतलब वैसे ही बिना किसी चीज़ के सपोर्ट नहीं करते। जैसे हमारे jayant chaudhary जी हैं, हम उनके जो पहले काम थे उनकी वजह से उनके साथ थे, लेकिन जैसे हमने BJP के काम देखे तो बिल्कुल ख़राब काम है। अगर उनके साथ देते हम उनके साथ बिल्कुल नहीं रहने के नहीं जाएंगे।
नहीं जाएंगे। ठीक, आप कहते रहेंगे फिर
बस जी हम तो जाएंगे नहीं, लोक दल के साथ नहीं रहेंगे फिर।
लोकदल के साथ नहीं जाएंगे। ज़्यादातर लोग यहाँ पर ये कह रहे हैं कि अगर jayant chaudhary जी भाजपा के साथ जाएंगे तो या तो वो घर बैठ जाएंगे या विकल्प तलाशेंगे चुनाव में, लेकिन भाजपा के साथ किसी भी पार्टी को जो खड़ी होगी उसको वोट नहीं करेंगे। jayant chaudhary जी क्या ये बातें सुन रहे हैं या नहीं सुन पा रहे हैं ये तो हम नहीं जानते, लेकिन ये ज़रूर कहेंगे कि जब जब नेता अपनी जनता से, अपनी अपने वोटर से, अपनी जनता से, अपने सबसे बड़े समर्थकों से दूर हट जाता है, उनकी बात नहीं सुन पाता है, तब तब उस पार्टी का हमेशा आ, वो खात्मे की तरफ ही गई है वो पार्टी। CCA के साथ जुड़े रहें, पश्चिम यूपी की खबरें आप तक आती रहेंगी। शुक्रिया।